यूपी के महराज गंज में एक बार फिर गैंग रेप की घटना सामने आईए जहां घर में अकेरी लड़की को देखकर दो परीचे तारूपी घर में घुज गए और रेप की वारदात को अंजाम दिया जी हां पूरा मामला ठूटी बारी थाना चेतर के एक गाहों में नावाले के घर में घुजकर रेप कर से दो योगों को परिवार वालों ने पकड़ लिया मौके का फाइदा उठा कर एक आरोपी मौके से फरार हो गया नावाले को और घरवालों की शिकायत के बार ठूटी बारी पुलिस में गैंगरे पास को एक्ट और धंकी देने का मामला दर्चकर एक आरोपी को गिराफतार कर लिया है वहीं दूसरे आरोपी की पुलिस तलाश कर रही है घटना के संबन में पुलिस इच्छर में जानकारी दे तो भी बताए कि आरोपी नावालेक से पहले से परिचित थी के थाना थूटी बारी में एक मामला प्रकाश माया है जिसमें एक लड़की के दौरा दू लड़कों पर बलतकार करने ने आप लगाया है इसमें पुलिस के दौरा उंकधना पंज मित कि आ गया और अभी तक की जांच में यह आया कि जिस छात्रा के द्वारा यह आरोप लगाया गया उसका उस लड़के से पिछले एक से अधिक साल से सम्मन था और वो फोन से भी वारता होती थी वो CDR से प्रमाणित हो रहा है साथी साथ इसमें यह भी बताना है कि यह बात लड़की की जो पीडिता है उसके भाई को पता थी कि उसका प्रसंद एक लड़के से चल रहा है और इस बात को लेके जो प्रेमी और उसका भाई है उसमें फून से बहस भी हुई है इसके बाद शादी वहां गाव में शादी हो रहे थी और उसमें उसके परिवार के सभी लोग गए वे थी तो जो प्रेमी है वो लड़की से मिलने आया उसका एक दोस्त है उसका पीडिता की बड़ी भहन से समनth बताया जा रहा है और वो दोनों मिलने जब वहाँ पर आये और उसके भाई को ये बात पता चगी तो वह भाई उसका पिछी पिछा आया और वहाँ पर मौके पर उसने उस लड़की को पकड़ा उसके बाद पीडिता के तोरा ये तहरीक दी गई जिसमें क्योंकि पीडिता नावालिक है इसमें पुलिस को ज़रा फॉक्सो एक्ट के अंतरकत मुकपना पंजगत किया गया है और जो अभ्यूक्त है उसको गिरफतार किया गया है और उसको संबनित धाराओं में जेल बेज़ा जा रहा है और इसमें और भी जो चीज़ें सामने आएंगी वो समय पर आपको बताएं जाए किया है